नमस्कार दोस्तों मैं उंकार शिंग शेखावत रूज मर्रा की जिंदिगी में कदम कदम पे काम करते हुए कई बार हमारे साथ ऐसी घड़नाएं हो जाती हैं जो हमें बहुत बड़ी टीचिंग दे जाती हैं एसा ही एक बार वाक्या हुआ कि किसी रिष्टेदार का उपरेशन हुआ था अस्पताल में और मैं उनसे मिलने गया सुबह का वक्त था अटेंडेंट की जगह मैं अंदर गया थोड़ी देर में नर्स आई मैंने नमस्ते किया और वो बले कि आप लोग बाहर जाएए मुझे कि स्पांजिंग करनी है हम बाहर चलेगे बाहर जाके मैं सुचता रहा कोरिडर में टैलते हुए कि इन दर्सों का काम भी कितना मुश्किल है जो पेशेंट्स के कपड़े उतार के उनकी सफाई करना गिले तोलिये से कई पेशेंट्स की करना फिर अपने हाथ से उनको खाना खिलाना और रोज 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 यही काम बुजूर्गाते हैं मैं यही सोच रहा था कि थोड़े के इरे में उसने कहा कि भी आप लोग आ सकते हैं अब अंदर मैं वादया और तब तो चलीगे नर्स जोड़े इन खानल लीके आई तो मैं ने बोली ये काम तो मैं जीसस के लिए करती हूँ, उन्हें मुझे इसी काम के लिए इस दुनिया में बेजा है, दोस्तों उसका जवाब सुनके मैं हक्का बक्का रहे गया, मैं एक अलगी स्थर पे सोच रहा था, मैं सोच रहा था कि वो बड़ा बोजवाला काम कर रही है, उसको लगे ना लगे, लेकिन मुझे जरूर लग रहा था, लेकिन वो कह रही थी, कि मुझे तो उसमें सुक मान रही थी, मैं आपने भग्वान को, जीसस को खुश करने के लिए, वो जिम्मेवारी दी है, तो बाद में मुझे लगा कि क्या हम अपने काम के बारे में इस तरह का पाटिचूट डॉबलप कर सकते हैं जब हम नोकरी करते हैं तो यह सोच सकते हैं कि भगवान ने मुझे इस दुनिया में यह जम्मारी पूरी करने के लिए बेजा है इस परिस्तिते में डाला है या हम कोई प्रोड़क्ट बनाते हैं या सर्विस बेजते हैं तो यह सोचें कि इतनी बड़ी दुनिया को मेरे प्रोड़क्ट की बहुत जरूरत है और यह प्रोड़क्ट बेजके मैं इनकी हेल्प ही कर रहा हूं तो हमारा काम जो है वो नजरिया बदलने मातर से उसी काम में आनंद आने लगता है शुक आने लगता है और उस नर्स के विवार में बस यही अंतर था मेरी सोच में और नर्स की सोच में यही अंतर था तब मेरी ये समझ में आया कि बगवान ने गीता में क्यों कहा है कि जो कुछ भी करते हो वो आप मुझे अर्पित करते चलो